हेलो स्टूडेंट्स, आपने चैप्टर सिक्स तक का वीडियो देखा। ये चैप्टर सेवन है, Dresses of India, chapter seven. अब यहाँ एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है, क्या इसका जवाब है आपके पास? What clothes do you wear in summer and in winter? आप गर्मी के समय में और ठंडी के समय में क्या पहनते हैं? चलिए शुरू करते हैं। People in India wear a wide variety of dresses. यहाँ इंडिया के देश के लोग जो हैं बहुत सारे ड्रेसेस पहनते हैं। Every state in India has its own typical way of dressing up. सभी राज्यों में जो ड्रेसेस का सेंस है वो अलग-अलग होता है और सभी राज्य में रहने वाले लोग अलग-अलग ड्रेस पहनते हैं। Clothes protect our body from heat, cold and dust. कपड़े क्या करते हैं? हमें प्रोटेक्ट करते हैं। अगर ज़्यादा धूप हो, ज़्यादा गर्मी हो, ज़्यादा ठंडा हो, ठीक है, या किसी डस्ट का शिकार भी होने से बचाते हैं, ठीक है। अब देखिए, India is a country of contrast. यहाँ पर बहुत सारी जो है विभिन्न विभिन्न जो है ड्रेसेस के अलावा भी जो है ये होती हैं, ठीक है। यहाँ का जो मौसम होता है वो कॉन्ट्रास्ट होता है, वेरिए वेरिएंट होता है मौसम में, ठीक है। तो यहाँ देखिए क्या होता है कि here the climate and weather also vary from one one place to another. यहाँ जो क्लाइमेट होता है, यहाँ का जो मौसम होता है, ये एक जगह पे कुछ और तो दूसरे जगह पे कुछ और, इस तरह से इंडिया का जो क्लाइमेट होता है वो एक जैसा नहीं होता है। In some places the weather is very cold, कुछ जगहों पे तो बहुत ठंड पड़ती है। In other places it is hot, कहीं पे बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती है। We wear clothes according to the climate of our region. हम लोग जो कपड़े पहनते हैं वो यहाँ के क्लाइमेट के अनुसार ही पहनते हैं, ठीक है। In hill stations like Shimla, Srinagar, and Darjeeling we wear warm woollen clothes. Hill station के पास आप जैसे शिमला हुआ, श्रीनगर हुआ, दार्जिलिंग जाइएगा तो वहाँ पे ठंड पड़ती है, तो वहाँ के लोग क्या पहनेंगे? तो वुलन क्लॉथ पहनेंगे, ऊन से बड़ा बना जो है सामान वो पहनते हैं। In hot places like Delhi, Jaipur and Kolkata we wear light cotton cloths. आपको पता है सूती का जो कपड़ा है वो गर्मी के समय में गर्म जगहों में पहना जाता है। तो दिल्ली, जयपुर और कोलकाता का जो तापमान होता है वो ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे लोग कॉटन क्लॉथ्स जो है वो ज़्यादा पहनते हैं। आइए क्लॉथ्स वॉर्न बाय वुमेन, अब हम देखेंगे वुमेन के द्वारा जो है कौन कौन सा क्लॉथ पहना जाता है। Women of India wear various types of clothes, बहुत सारे कपड़े पहनते हैं वुमेन, महिलाएँ। The common dresses are sari, salwar kameez, shirt, skirt, blouse and lehenga choli. यहाँ का जो कॉमन ड्रेस होगा क्या है? साड़ी है, सलवार है, कमीज है, ठीक है, स्कर्ट ब्लाउज है और लहंगा चोली जो है आ, महिलाएँ पहनती हैं। Sari is the national dress of Indian women, ठीक है, आपको मालूम होगा जो साड़ी है वो नेशनल ड्रेस है, ठीक है, भारत का नेशनल ड्रेस, सभी महिलाएँ साड़ी पहनती हैं और पहनना पसंद करती हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या है, why are cotton clothes preferred in hot places like Delhi, Jaipur and Kolkata? You know these places Delhi, Jaipur and Kolkata are hot places, so be comfortable, people wear some cotton clothes. Okay, next. अब देखिए राजस्थान में लोग जो महिलाएँ हैं वो क्या पहनती हैं। यहाँ पे देखिए did you know भी देख लीजिए, sari is worn in different ways in different part of India. यहाँ पे आप फिगर में देख पा रहे हैं कि साड़ी जो है पहनने का भी जो तरीका अलग अलग है अलग अलग जगहों पर, ठीक है। अब देखिए राजस्थान की वीमेन औरतें क्या पहनती हैं, तो Rajasthani women wear colourful choli with a pleated skirt called ghagra, ठीक है।
आपका यहाँ की जो महिलाएँ हैं वो चोली और घाघरा पहनती हैं, ठीक है? और ये कलरफुल होता है, प्लेटेड होता है, ठीक है? उसमें चुनर बना होता है, ठीक है? They covered their heads with colourful ओढ़नीज वो सर पर जो है अलग अलग कलर का ओढ़नी वगैरह सब पहनती हैं, रखती हैं। अब आइए पंजाबी देखिए Women wear salwar kameez along with dupatta. Punjab में जो महिलाएँ हैं वो सलवार कमीज पहनती हैं और साथ में जो है दुपट्टा भी लेती हैं। वुमेन इन आंध्र प्रदेश, अब आंध्र प्रदेश में क्या है तो wear a long skirt called pavada, ठीक है? यहाँ पर जो लॉन्ग स्कर्ट पहना जाता है उसको पवादा बोलते हैं और ये आंध्र प्रदेश की महिलाएँ पहनती हैं। शॉर्ट ब्लाउज कॉल्ड चोली, जो शॉर्ट ब्लाउज होता है उसको चोली कहते हैं आंध्र प्रदेश में, ठीक है? चलिए अब देखते हैं in the cold region of Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir में देखिए, चूँकि वहाँ ठंड ज्यादा पड़ती है ना, तो वहाँ की जो महिलाएँ हैं वो वियर करती हैं thick and loose overcoat called pheran, ठीक है, टू कीप देमसेल्व्स वार्म। वहाँ की महिलाएँ पूरा ओवरकोट होता है, पूरा का पूरा शरीर ढका हुआ होता है उससे, जिसको फीरन कहते हैं, ठीक है, ये जम्मू कश्मीर की महिलाएँ पहनती हैं। वीमेन इन हरियाणा, अब हरियाणा में देखिए कैसा पहनती हैं, ठीक है, वियर कलरफुल ड्रेसेस, रंग बिरंगा ड्रेस पहनती है। They put a chunri on their head along with a kurti और a blouse and an ankle length skirt. ये एक कुर्ती पहनती हैं, ब्लाउज पहनती हैं, एंकल लेंथ स्कर्ट भी पहनती हैं, ठीक है। और जो चुनरी होता है इनका, ये वो सर पर होता है, ठीक है, वो सर पर जो है चुनरी ओढ़ती हैं, ठीक है। चलिए did you know में देखिए क्या लिखा है, cotton was first grown in India. जो सूती है, सूती कपड़ा आप लोग पहनते हैं, वो सबसे पहले इंडिया में ही बनाया गया था, ठीक है। Cotton yarns are used to make cotton clothes.
कॉटन का जो यार्न होता है उसी से जो है कपड़ा बनाया जाता है सूती का। Saris are made of different materials such as cotton, silk and synthetic fibre. Sari जो है वो भी तरह तरह के होते हैं। आ, कुछ जो है सिल्क का साड़ी होता है, कुछ सिंथेटिक फाइबर का बना होता है, तो कुछ कॉटन सूती साड़ी होता है होता है ना। चलिए यहाँ तक आपने देखा।